हेलो नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज किस वीडियों के अदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ 5 बेस्ट इंक टैंक प्रिंटर के बारे में दोस्तों अगर आप प्रिंटर के बारे में जादा नहीं जानते आपको सही printer लेने में help होगी तो दोस्तो आज की वीडियो के अंदर केवल मैं आपको ink tank printers के बारे में ही बताने वाला हूँ दोस्तो जो ink tank printers होते हैं वो ink jet printers के मुकाबले थोड़े से महेंगे आते हैं लेकिन दोस्तो उसकी जो printing cost होती है पर पीच की वो काफी सस्ती बढ़ती है अगर compare करें ink jet printers से दोस्तो एक ink jet printer जो होता है वो आपको 2 से लेके 4 या 5000 रुपए के अंदर अंदर आ जाता है जिसके उसकी जो printing cost होती है जिसके अंदर आपको black and white का जो print पढ़ता है एक पीच का वो around 5 से 7 रुपए या कभी किसी किसी printer में आपको 10 रुपए का भी पढ़ जाता है जो कि दोस्तो काफी महंगा होता है और दोस्तो वहीं बात करें ink tank वाले printer के बारे में वो आपको थोड़ा सा म देके 12 पैसे के अंदर उसका print पढ़ जाता है एक पीच का जो कि दोस्तो बहुत ही जादा कम है अगर आप compare करें एक ink jet printer के मुकाबले इसलिए दोस्तो एक ink tank printer लेना काफी जादा अच्छी choice होती है क्योंकि उसके अंदर आपको एक time ही cost लगती है खरीते समय लेकिन long run में आ tank 316 यह दोस्तो एक multifunction printer है इसके अंदर आपको print scan और photocopy के feature मिलते हैं दोस्तो इसमे connectivity के लिए आपको USB 2.0 मिलता है और कोई भी wireless option इसके अंदर आपको नहीं मिलता दोस्तो इसके अंदर आती है एक छोटी जी LCD डिस्पले जिसके अंदर आप इसके जो printing speed वगरा है या फिर दो भी इसकी setting से वह आप इसमें देख के set कर सकते हैं दोस्तो इस printer के जो cost per print पड़ता है वो पड़ता है 10 पैसे एक black and white page के लिए और 20 पैसे एक color page के लिए जो कि दोस्तो काफी सस्ता है और दोस्तो इसके जो page yield है वो है 7500 black and white pages के लिए और 8000 color pages के लिए दोस्तो page yield का मतलब होता है कि एक full tank के अंदर आपका printer कितने pages print कर सकता है दोस्तो इसके अंदर आपको मिलती है borderless printing का भी feature मतलब दोस्तो जैसे कि आप कभी भी print निकालते हैं तो इसके side में जो borders रहे जाते हैं उनको आपको cut करना पड़ता है लेकिन इसके अंदर आपको वो दिकत नहीं आएग दोस्तो इस वीडियो में जो भी मैं आपको prices बताने वाला हूँ वो exact prices नहीं है यह prices time to time change होते रहते हैं कभी कम या कभी जादा तो इन सभी printers के link में आपको description box में दे दूंगा और comment box में भी आपको मिल जाएंगे वहाँ पर जाके आप इनकी current prices चल रही है Amazon और Flipkart पर वो च सही लगी आपके budget के साब से आप उनको consider कर सकते हैं दोस्तो नंबर 4 पर है Canon PIXMA Z2060 यह दोस्तो एक multifunction printer है इसके अंदर आप print scan और copy कर सकते हैं और दोस्तों इसके आपको मिलती है एक छोटी सी display जिसके अंदर आप देखके सारे features इसकी use कर सकते हैं इसके अंदर आपको connectivity options के USB 2.0 का port मिलता है और दोस्तों इसकी जो cost per print पड़ती है वो पड़ती है 12 पैसे black and white page के लिए और 35 पैसे color page के लिए दोस्तों इसका जो page yield है वो है black and white pages के लिए 6,000 और color pages के लिए 7,700 क्याना इसको इसको इपर आपको देता है एक साल की warranty और दोस्तों इस printer के जो price वो है around 13,500 दोस्तों एक छोटी सी request है आप दोनों लिंक के उपर जाके प्लीज ट्राय करना क्योंकि किसी भी site पे आपको सस्ता मिल सकता है वहीं से आप इसको खरीदना दोस्तों नंबर तीन पे है Epson का eco tank L3101 दोस्तों यह एक multi function printer है इसके नदर आप printing scanning और photocopy भी कर सकते हैं connectivity के लिए इसके नदर आपको USB 2.0 का option मिलता है और दोस्तों इसके जो cost पर print पड़ता है वो पड़ता है 7 पैसे black and white page के लिए और 18 पैसे color page के लिए जो कि दोस्तों बहुत ज़्यादा कम है और दोस्तों इसका जो page yield है वो है 4500 black and white page के लिए और 7500 color page के लिए दोस्तों इसका जो page yield है वो है थोड़ा सा कम है अगर दोस्तों आप काफी frequently printing नहीं करते आपका काफी कम printing का काम है तो आप इसको consider कर सकते हैं दोस्तों इसकी जो printing speed है वो है 33 page per minute black and white pages के लिए और 15 page per minute color page के लिए मतलब दोस्तों एक minute में 33 page ये black and white के print कर देगा और एक minute में 15 page ये color print कर देगा दोस्तों इसके उपर Epson आपको एक साल की warranty देता है और इस printer के जो price वो है around 11,000 रुपे दोस्तों नमबर दो पर है Canon PIXMA G3000 ये दोस्तों एक multifunction printer है इसके नदरा आप print, scan और copy कर सकते हैं दोस्तों इसके नदरा आपको connectivity के लिए USB और साथे साथ Wi-Fi का option मिलता है और आप इसको अपने phone मे Canon app के थुरू भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों इसके नदरा आपको cost per print जो बढ़ता है वो बढ़ता है 8 पैसे एक black and white page के लिए और 21 पैसे एक color page के लिए दोस्तों इसके जो page yield है वो है 6000 black and white pages के लिए और 7,000 color pages के लिए दोस्तों इसके नदरा आपको borderless print का भी feature मिलता है ज साथी साथ इसके उपर आपको Canon एक साल की warranty देती है दोस्तों इस printer के जो प्राइस वो है around 14,000 रुपए दोस्तों number one पे है brother TCP 520W दोस्तों brother एक Japanese brand है और काफी reputed brand है printers का और ये काफी अच्छी quality की printers बनाता है दोस्तों ये एक multifunction printer है जिसके अंदरा आप print, scan और copy कर सकते हैं और दोस्तों इसके अंदरा आपको मिलती है LCD display जो की आती है keypad के साथ मतलब दोस्तों इसके उपर आपको एक पुरा control panel मिलता है जो की काफी अच्छी चीज़ है दोस्तों इसके आपको connectivity के लिए USB का option मिलता है और साथी साथ Wi-Fi का भी option मिलता है जिससे कि आप wirelessly किसी भी कोने में रहे के आप अपने printer से print out निकाल सकते हैं दोस्तों इसके जो page yield है वो है black and white pages के लिए 7500 और color pages के लि 16,000 रुपे के आसपास लेकिन दोस्तों कभी-कभी यह 19-20,000 का भी हो रहता है और कभी-कभी मैंने इसको 12-13,000 बिखते हुए भी देखा है तो दोस्तों आप इसके जो links है description box में वहाँ पर जाके इसकी प्राइज हो चेक कर सकते हैं क्योंकि इसकी प्राइज बहुत जल्द झाल